हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का my study dost YouTube channel के एक और न्यू वीडियो में। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा profit and loss का part-2. तो अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में एक प्लेलिस्ट बना हुआ है चैनल पे, वहाँ पे भी जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ में इससे पहले के जितने भी मैथ से रिलेटेड टॉपिक बने हुए हैं वो भी आप जरूर से देख सकते हैं। तो गाइस, बात करते हैं आज हम क्वेश्चन नंबर 11 से। हमने क्वेश्चन नंबर 10 तक पिछले लेक्चर में जो है डिस्कस कर लिया था। तो कैसा लगा वो सब चीज़ें तो आपने उस वीडियो में बताया, लेकिन इतना खासा रिस्पॉन्स आपकी तरफ से देखने को मिला नहीं। I don't know why, मगर आप बताते कि क्या प्रॉब्लम हुआ आपके साथ में तो मैं ज़रूर उस चीज़ का सोल्यूशन आपके लिए निकाल पाता। खैर कोई बात नहीं, अभी आपको थोड़ा सा क्या है कि नया जो चीज़ मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ वो थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन अभी जैसे जैसे आप कंटिन्यू से करेंगे तो आपको ये पूरा कंटिन्यू समझ में आने लग जाएगा। तो अभी देखिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कि a man were to sell his handcraft for hand cart for R S seven twenty, he would lose 25% to gain 25% the selling prices. यानी कि क्या होता है कि एक व्यक्ति है अपने रिक्शे को, हैंड कार्ट को 720 रुपये में क्या करता है, बेचता है। तो उसे क्या होता है कि 25% की हानि होती है। अब हमें यहाँ से एक क्लू मिला कि 25% की बात कर रहा है, इसका फ्रैक्शन हमने निकाला 1/4। अब देखिए लॉस हो रहा है तो सीपी और एसपी की बात होगी, 1/4, नीचे वाली वैल्यू हमेशा सीपी होती है, ठीक है। तो इसको हमने माना सीपी। अब लॉस हो रहा है तो ऊपर वाली वैल्यू माइनस होगी, यानी कि ये 3 हो गया, ठीक है। अब वो बोलता है कि जब वो 25% लॉस कब होता है, जब 720 में बेचता है, यानी कि इस 3 की वैल्यू कितनी है, 720। अगर इसकी वैल्यू 720 है तो इसका जो रिलेशन आएगा 240 का आ जाएगा, क्योंकि अगर हम 3 को 240 से मल्टीप्लाई करें then we get 720। सो यहाँ पे आपके पास में आ गया। अगर हम इसको क्या करें, 240 से हमारे पास रिलेशन आ गया है तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपके पास में इसका आंसर आएगा कि इसका कॉस्ट प्राइस एक्चुअल में कितना था। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं कितना आता है। तो ये आपके पास में हो जाएगा 960 रुपये। अब यहाँ पे आपके पास ये कॉस्ट प्राइस आ गया और क्या कहता है कि अगर उससे 25% प्रॉफिट चाहिए होता तो वो उसको कितने में सेल करता। ये इसका कॉस्ट प्राइस है, इसका 25% प्रॉफिट, यानी कि वही सेम 25% का फ्रैक्शन तो 1/4 होगा, इसमें सीपी जो है वो 4 हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे इस बार हमें प्रॉफिट चाहिए तो ऊपर का हमें प्लस करना है, तो 4 2 5, यानी कि 4 की वैल्यू आपके पास में 960 है, क्योंकि ये कॉस्ट प्राइस है हमारे पास आ गई, रिलेशन वही इसका रहेगा 240 का। उसके बाद हमें क्या करना है कि इसका चाहिए अब न्यू एसपी जो हमारे पास में है, तो इसको क्या करना है आपको 240 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये आपके पास में आ जाएगा 1200 और यही इसका जो है आंसर हो जाएगा। देखिए अब क्वेश्चन कैसा भी हो, बस इसको समझने की जरूरत है कि कहाँ पे आपको रिलेशन निकालना है, कैसे इसको क्वेश्चन में अप्लाई करना है, और बिल्कुल इजी तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। जस्ट विद इन 30 सेकेंड आप आराम से इसे कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल से समझाया इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, नहीं तो आप इसमें कोई खासा कैलकुलेशन देखने को यहाँ पे नहीं मिलता है।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन को करने का एक और तरीका है, अगर आपको वो शॉर्ट लगता है तो वो भी आप कर सकते हैं। देखिए ऐसे केसेस में जब आपका क्या होता है कि एक ही वस्तु को दो बार बेचा जाता है और ख़रीदा जाता है, तो ऐसे क्वेश्चन में आप क्या अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पहली बार बेचा तो हम उसको प्राइस को हम मानते हैं एस पी वन और दूसरी बार बेचा जाता है तो उसे हम मानते हैं एस पी टू। तो हमें क्या करना है कि ये फॉर्मूला आपको याद रख लेना पड़ेगा कि अगर आप इस तरह के क्वेश्चन कर रहे हैं जिसमें वस्तु को एक बार खरीद के फिर से बेचा जाता है, दो बार बेचा जाता है, तो उसके फॉर्मूला होता है S P two is equal to होता है S P one into hundred plus जितना प्रॉफिट आपको यहाँ पे चाहिए, जितना प्रॉफिट या लॉस जितना चाहिए अपॉन हंड्रेड प्लस जितना हुआ, जितना हुआ, या तो आपको लॉस हुआ होगा या इसका प्रॉफिट हुआ होगा। तो इसको आप कैसे करेंगे अभी आगे बात करते हैं। सो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को इसमें अप्लाई करते हैं। देखिए हमें निकालना है एस पी टू, क्योंकि हमें इससे वही पूछ रहा है कि जब पच्चीस परसेंट लाभ होता है तो S P two equal to S P one. S P one हमें दिया गया है कितना, सात सौ बीस, तो सात सौ बीस इंटू हंड्रेड प्लस जितना चाहिए, हमें कितना चाहिए, बोलता है कि हमें पच्चीस परसेंट लाभ चाहिए तो प्लस लिखना है, लाभ चाहिए यानी कि प्रॉफिट चाहिए तो पच्चीस, ठीक है, अपॉन हंड्रेड प्लस जितना हुआ, हंड्रेड कितना हुआ, हमें क्या हो रहा था पहले हानि हो रही थी तो इसको माइनस करना है तो माइनस ट्वेंटी फाइव। इसको सोल्व करेंगे seven twenty into one twenty five upon seventy five, इससे पच्चीस से काट देंगे तो ये आपके पास में हो जाएगा पाँच बटा तीन। तो इसके बाद थ्री से इसको काट देंगे तो ये आपके पास हो जाएगा टू फोर्टी और इंटू फाइव करेंगे तो वही आपके पास में ट्वेल्व हंड्रेड आ जाएगा। देखिए यहाँ पे भी आपको एक चीज़ समझ में आई होगी कि वही दो सौ चालीस आपके पास में आया है और उसके बाद उसको पाँच से मल्टीप्लाई किया गया है, जैसा मैंने पहले बताया आपको रिलेशन निकाल के, सेम वही चीज़ यहाँ पे आई है, तो इससे आपका ट्वेल्व हंड्रेड आंसर आया है। अगर आप चाहते हैं कि आगे क्वेश्चंस को आप इस तरीके से करना चाहते हैं तो या आप इससे भी कर सकते हैं। उसमें देखिए क्या है कि रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस उसमें हम मैंने आपको बताया फ्रैक्शन मेथड हर जगह काम करेगा, कहीं पे भी लगाओ। लेकिन इसमें क्या है कि फिर आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी। अगर आप इसको ध्यान रखना चाहते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप उस तरीके से कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इसमें मेरा थोड़ा सा और टाइम बच रहा है तो आप इस फॉर्मूला को कॉपी में नोट कर सकते हैं, जैसे भी जहाँ पे भी आप करना चाहें कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आपके पास में है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। और देखिए आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको लगता है वीडियो देखते हुए कि इस क्वेश्चन को मैं आसानी से कर सकता हूँ, मेरा और भी आसान तरीका आपके पास में अगर है तो वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। साथ में आप इसको साथ साथ में कोशिश कीजिए कि आपको ये आ रहा है या नहीं, अगर नहीं आ रहा है तो कहाँ कमी हो रही है, इससे क्या होगा कि आपको आपकी कमियों का पता चलेगा और क्वेश्चन आप बना पाएंगे। क्वेश्चन बोलता है a tradesman sold an article at loss of twenty percent, the selling price of had been increase. देखिए सेलिंग प्राइस यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, वो कितने से, सौ से। कब इंक्रीज हुआ है, there would have been a gain of five percent. जब उसमें पाँच परसेंट का प्रॉफिट होता है तो सेलिंग प्राइस बीस परसेंट बढ़ जाती है। तो कॉस्ट प्राइस आपसे पूछा गया है, हिंदी वाले पढ़ सकते हैं हिंदी में भी।
अब देखो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, हमारे पास में मैं मान लेता हूँ कि आपके पास में एक सौ रुपये में एक वस्तु है, सौ रुपये की, हमने सपोज के लिए माना है। आप कहेंगे कि इसमें बीस परसेंट है, फ्रैक्शन मेथड लगाओ, तो फ्रैक्शन मेथड भी लगाऊंगा, लेकिन अभी आपको यहाँ से समझने की कोशिश करनी है कि फ्रैक्शन मेथड से भी आसान कुछ चीज़ें होती हैं। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हमारे पास में सीपी जो है इसकी कॉस्ट प्राइस हमने मानी सौ रुपये थी, वो क्या बोलता है कि सबसे पहले उसे बीस परसेंट का क्या होता है, हानि पर बेचता है। एक व्यापारी क्या करता है, उसे बीस परसेंट की हानि पे बेचता है। अगर मैं इसमें से माइनस कर दूँ ट्वेंटी परसेंट तो यह आपके पास में एट्टी रुपीज़ आ जाएगा, और ये क्या है उसकी एस पी वन, क्योंकि उसने क्या कहा कि पहले वह बीस परसेंट की हानि पर बेचता है। उसके बाद देखिए दूसरी बार क्या बोल रहा है कि वह पाँच परसेंट लाभ होता है। दूसरी बार क्या होता है, जब वो उसे बेचता है तो पाँच परसेंट लाभ होता है। तो इसका जो मैं पाँच परसेंट निकालता हूँ और इसमें ऐड करता हूँ तो एक सौ पाँच रुपये हो जाएगा। अब देखिए ये चीज़ आपको तभी समझ में आएगी जब आप क्वेश्चन समझ पाएंगे जो मैं कर रहा हूँ। अभी देखो यहाँ पे आपके पास में क्या बोला कि पाँच परसेंट पहले एक व्यक्ति ने क्या किया, बीस परसेंट की हानि पे बेचा तो उसने अस्सी रुपये प्राप्त किए। अब वो क्या कर रहा है कि उस वस्तु को पाँच परसेंट के लाभ पर बेचता है तो उसे एक सौ पाँच रुपये मिल रहा है। लेकिन क्वेश्चन में एक क्लू आपको ये दिया गया है कि जब वो विक्रय मूल्य को सौ रुपये से बढ़ाता है, तो यहाँ पे देखिए ये विक्रय मूल्य पहले वाला है, इसको अगर वो सौ रुपये से बढ़ाता है तो उसके पास में पाँच परसेंट का लाभ हुआ। लेकिन यहाँ पे तो हम देख पा रहे हैं कि ये सौ से नहीं बढ़ा रहा है, ये सिर्फ पच्चीस से बढ़ा रहा है। तो यहाँ पे इस पच्चीस की जो वैल्यू है ये आपके पास में हंड्रेड है और वही रिलेशन लगाएंगे, चार का आपके पास में रिलेशन आया। अब आपको इस चार को कहीं पे भी अप्लाई करके आप कुछ भी निकाल सकते हैं। इस चार को हमें चाहिए कि कॉस्ट प्राइस पूछा है आपसे क्रय मूल्य, तो यहाँ पे इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे ये चार सौ हो जाएगा और यही आपका इसका आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछता है कि जब वो पाँच परसेंट का लाभ कमाता है तो उस कंडीशन में उसका जो है कितना होगा, जो विक्रय मूल्य है, सेलिंग प्राइस है, तो सेलिंग प्राइस टू ये है आपके पास जो पाँच परसेंट लाभ कमाता है, इसको आप चार से मल्टीप्लाई करके आप इसे निकाल सकते थे। अगर आपसे ये पूछता है कि उसने कितने में हानि पर जब वस्तु को बेच रहा था तो कितने में बेच रहा था, तो यहाँ पे चार से मल्टीप्लाई करके आप उसे निकाल सकते थे। तो इस तरह से आप कहीं पे भी कुछ भी कर सकते हैं। अब देखो अगर मैं इसे फ्रैक्शन मेथड से करने जाता तो फ्रैक्शन निकालता ट्वेंटी परसेंट का वन बाई फाइव, फाइव से क्या करता है किसी को फोर बनाता, उसके बाद में क्या करता है कि दूसरी कंडीशन में आपके पास दे रहा है पाँच परसेंट का लाभ कमाता है, तो पाँच परसेंट का लाभ मतलब वन बाई ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी से वो वस्तु आपके पास में कितनी हुई होगी ट्वेंटी वन, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है प्रॉफिट कमा रहा है। अब यहाँ पे देखो ये सीपी है तो हमें सीपी क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा, क्योंकि कॉस्ट प्राइस यहाँ पे बदलेगी थोड़ी ना। तो इसको सेम करने के लिए मैं क्या करता, इसको मल्टीप्लाई करता चार से। अगर मैं इसको चार से मल्टीप्लाई करता तो ये सब चार से मल्टीप्लाई करना पड़ता, ये सोलह हो जाता और ये आपके पास बीस। अब सीपी बराबर हो गया, ये आपके पास हो गया। अब यहाँ पे देखो पहले जब वो वस्तु को बेच रहा था तो सोलह में बेच रहा था, अब वो वस्तु को कितने में बेच रहा है, इक्कीस में बेच रहा है, मतलब वो वहाँ पे कितने का डिफरेंस आया है, पाँच का। और वहाँ पे वो बोल रहा है कि ये पाँच नहीं है, ये कितना है, सौ है।
तो 100 है तो यहाँ पे आपको कितने का रिलेशन मिलता है, 20 का। अब 20 को आप क्या करते, इसमें मल्टीप्लाई करते, क्योंकि ये क्या आपके पास में है, पहले वाला सीपी है, तो इसको आप 20 से मल्टीप्लाई करते तो ये 400 आ जाता और वही इस तरह से आप निकाल पाते। अब जो मेथड आपको ठीक लगे उस तरीके से कर लो। बाकी ये भी आपके लिए थोड़ा सा नया चीज़ मैंने बताया कि कुछ लोग हो सकता है इस तरह से सोच रहे हो तो आप इस तरह कर लीजिए। बाकी फ्रैक्शन मेथड तो आपके लिए रामबाण है, कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं, बस समझने की देर है। तो ज़रूर मुझे ये बताइएगा यार, मैं भी आपके लिए थोड़ा सा एफर्ट लगाने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ नई नई चीज़ें मैं भी आपके लिए अप्लाई करता हूँ, तो कमेंट बॉक्स में आप यूज करिए, उसको बताइए कि आपको ये टिप्स कैसे लग रहे हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको पहले वाला क्वेश्चन करवाया मैंने अभी, तो वो सेम उसी तरीके से यहाँ पे हो जाएगा। देखिए, there would be a ten percent of loss if the rice is sold at rupees fifty four per K G to earn a profit of twenty percent, the price of per K G will be. तो देखिए एक चावल है, उसको पहले क्या किया गया, चौवन रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचा गया, दस परसेंट की हानि हुई। उसके बाद क्या हुआ कि बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसको कितने रुपए में बेचा जाना चाहिए। तो ये तो वही हो गया एस पी वन और एस पी टू वाला। तो हमारे पास एक ही वस्तु को दो बार बेचा जाता है, तो हम इस फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते हैं कि एस पी टू बराबर S P one. S P one आपके पास में कितना है, fifty four into hundred plus जितना आपके पास में चाहिए। तो कितना चाहिए हमें, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट, लाभ चाहिए, तो यहाँ पे प्लस होगा, तो यहाँ पे ट्वेंटी, हंड्रेड प्लस जितना हुआ, हंड्रेड प्लस नहीं होगा क्योंकि दस परसेंट की यहाँ पे हानि हुई थी तो माइनस हो जाएगा, तो दस। अब इसको सोल्व करिए, fifty four into one twenty upon ninety, zero से जीरो कट जाएगा और ये आपके पास में नाइन सिक्स बार कट जाएगा, ट्वेल्व बाई इंटू सिक्स करेंगे सेवेंटी टू आपके पास आंसर आ जाएगा। और ये इसका आंसर हो जाएगा कि आप इसका जो सेलिंग प्राइस टू है, यानी कि चावल की जो कीमत होगी जब बीस परसेंट का हमें क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, तो वो कितनी हो जाएगी आपके पास में, सेवेंटी टू हो जाएगी। तो इस तरह से आप इसको डायरेक्टली निकाल सकते हैं और I hope आपको ये समझ में आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, समझने की देर है आपको, थोड़ा सा दिमाग आपका जरूर लगेगा। और देखिए क्वेश्चंस करने में टाइम भी मुझे लग रहा है, वीडियोस अभी देखिए दो तीन क्वेश्चन हुए हैं, दस मिनट हो गए हैं, तो ये चिंता मत कीजिए, क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, टाइम नोट मैटर आपके लिए। अब देखिए, a shopkeeper allowed twenty three percent commission on his advertised price and still make a profit of ten percent if he gain R S fifty six on item, his advertising price of item in R S is. देखिए एक दुकानदार है, वो क्या करता है, तेईस परसेंट का कमीशन देने के बावजूद दस परसेंट का लाभ कमाता है और उसके बाद में क्या होता है कि वो फिफ्टी सिक्स रुपये का लाभ कमाता है। तो वस्तु का विज्ञप्ति मूल्य क्या कीजिए। अब देखिए एडवर्टाइजिंग मूल्य यानी कि जो आपका एडवर्टाइजिंग प्राइस है वो क्या होता है, मार्क प्राइस को ही आप एडवर्टाइजिंग प्राइस बोलते हैं। एडवर्टाइजिंग प्राइस मतलब आप उस वस्तु पे कितना लिख के दे रहे हैं। एक तो होता है मार्क प्राइस, उसके बाद में एक होगा आपके पास में कॉस्ट प्राइस और एक होता है सेलिंग प्राइस। तीनों चीज़ें में ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आपको डिस्काउंट निकालना है तो आप मार्क प्राइस पे निकलेंगे, एडवर्टाइजिंग प्राइस भी हम मार्क प्राइस को बोलते हैं। उसके साथ में जब भी आपको प्रॉफिट या लॉस निकालना है तो कॉस्ट प्राइस पे निकलेगा, कॉस्ट प्राइस पे। ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए यही चीज़ अप्लाई होगी यहाँ पे। अब क्या हो रहा है, मैं क्या करता हूँ कि उस पर मार्क कर दिया मैंने कि सौ रुपये की कोई वस्तु है, उसमें यह बोल रहा है कि मैंने तेईस परसेंट कमीशन देने के बावजूद, यानी कि तेईस परसेंट कमीशन भी दिया है उसने, अगर तेईस परसेंट कमीशन दिया है तो हंड्रेड माइनस तेईस, क्योंकि कमीशन क्या होगा, जैसे बीच का डीलर है तो उसकी कट जाएगी, तो ठीक है, तो उसका कमीशन हमने काट दिया, तो हमारे पास सेलिंग प्राइस जो है हम कुछ कितने में दे रहे हैं, सेवेंटी सेवन रुपीज़, क्योंकि इसमें से माइनस करने पर सेवेंटी सेवन, क्योंकि सेवेंटी सेवन में वो वस्तु बिक रही है। उसके बाद वो बोलता है दस परसेंट का मुझे प्रॉफिट हो रहा है, तो दस परसेंट का फ्रैक्शन निकालिए। आप कहेंगे कि तेईस परसेंट का फ्रैक्शन भी निकाल लेते तो तेईस परसेंट कटता तो हो नहीं, तो हंड्रेड अपॉन तेईस या तेईस अपॉन हंड्रेड होता आपके पास में, तो उसी चीज़ को यहाँ पे मैंने सिंप्लीफाई करके आपके लिए इस तरह से लिख दिया। बाकी उसके बाद में दस परसेंट का फ्रैक्शन है तो ये वन बाई टेन होगा। अब इसमें नीचे वाली कॉस्ट प्राइस होगी, ठीक है, तो दस परसेंट का लाभ कमा रहा है तो लाभ में हमेशा नीचे वाली क्या होगी, कॉस्ट प्राइस होगी। कॉस्ट प्राइस मैंने यहाँ पे इसके नीचे लिख दिया दस। उसके बाद में देखिए जो प्लस है होगा ऊपर वाली वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, तो प्रॉफिट हो रहा है तो ये वैल्यू ग्यारह हो जाएगी। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमने यहाँ पे दोनों चीज़ें देखी, तो यहाँ पे ये सेलिंग प्राइस के दो मान हमें मिले हैं, तो इनको क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा, तभी हमारे पास में आगे वैल्यू आएगी। अब इसको सेम करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ कि इस ग्यारह को जो है मैं सात से मल्टीप्लाई कर दूँ और सतहत्तर को जो है एक से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये सेम हो जाएंगे। अब इसको जैसे मैंने सात से मल्टीप्लाई किया, ये सेवेंटी सेवन हो गया आपके पास में, लेकिन इसमें सिर्फ सात से मल्टीप्लाई नहीं करना है, इसमें भी सात से मल्टीप्लाई करना है, तो ये सेवेंटी हो जाएगा आपके पास में। तो अब आपके पास में चीज़ें साफ हो गई हैं कि ये जो मार्क प्राइस है वो सौ रुपये है, इनके एडवर्टाइजिंग जो प्राइस उसने लिखा है डब्बे पे वो सौ रुपये लिखा है। उसके बाद तेईस रुपये उसने कमीशन देने के बाद में उसको जो है सेवेंटी सेवन में वो वस्तु बिक रही है, तो उसे जो है अभी भी कितने का प्रॉफिट हो रहा है, अपने हिसाब से सात रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन ये क्वेश्चन में बोल रहा है कि वो सात रुपये नहीं है, वो फिफ्टी सिक्स रुपीज़ हैं, छप्पन रुपये का प्रॉफिट उसे हो रहा है। तो इसको आप देखेंगे और ये इसका जो निकाल लेना है आपको रिलेशन, तो आठ रुपये का रिलेशन आ जाएगा, ठीक है, यानी कि आठ गुना है इससे अपने वाले जो से है। तो इसमें क्या बोल रहा है, तो वस्तु का विज्ञप्ति मूल्य, आप देखिए आपके पास में विज्ञप्ति मूल्य है आपके पास, यानी कि मार्क प्राइस ये आपके पास हंड्रेड है, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे आठ से तो ये आठ सौ आ जाएगा। और यही आपसे पूछा था कि उसने जो है एडवर्टाइजिंग प्राइस कितनी रखी है, कितना उसने प्रिंट करके दिया है, तो आठ सौ रुपये उसने प्रिंट करके दिया है, तेईस रुपये वो डीलर को दे रहा है, और अगर डीलर को देने के बाद में उसके पास सतहत्तर रुपये में वो वस्तु बिक रही है और जो है कॉस्ट प्राइस जो है उसका वो सत्तर ही लग रहा है, तो सात रुपये का यहाँ पे फायदा हो रहा है, आप यहाँ पे समझना चाहें तो। लेकिन एक्चुअल में वो है फिफ्टी सिक्स का प्रॉफिट है, तो फिफ्टी सिक्स से हमने रिलेशन निकाला, आठ रुपये का रिलेशन आया। अब आठ को आप चाहें तो अगर आपसे कॉस्ट प्राइस पूछे तो यहाँ पे आठ से मल्टीप्लाई करो, अगर आपसे पूछे कि उसे जो है डीलर को देने के बाद में कितने में बिक रही थी तो यहाँ से आठ मल्टीप्लाई करो, और हमें पूछा था मार्क प्राइस या एडवर्टाइजिंग प्राइस, तो ये आठ सौ आपके पास में आंसर आ जाएगा। I hope आपको ये समझ में आया होगा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है मेरे लिए भी समझ आना आपको कि आपको समझ में आ रहा है नहीं, क्योंकि फर्स्ट टाइम आपको मैं ऐसे एफर्ट के साथ में पढ़ा रहा हूँ। तो चिंता मत कीजिए, जैसे आप मेरे साथ रेगुलर जुड़े रहेंगे आपको भी आदत हो जाएगी। आप देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइस, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपके लिए हो सकता है। सच कहूँ तो आपके लेवल जो Airforce है, एक्स जो एक्स ग्रुप तो नहीं है, खैर वाई ग्रुप जो है इसमें, और साथ में बात करो navy A A and S S R, in exams के लिए जो पूछा जाता है मैथमेटिक्स, इतना हाई लेवल नहीं पूछा जाता, लेकिन क्वेश्चन आया है आपके सामने तो इसको करने की कोशिश कीजिए। हो सकता है आप आगे जाके किसी दूसरे एग्जाम की भी तैयारी करेंगे तब क्वेश्चन को ऐसे फेस करना ही पड़ेगा आपको। तो अब चिंता मत कीजिए, इसको भी हम आसान बना देंगे, बस थोड़ा सा आप पढ़िए इसको, फिर देखते हैं कैसे नहीं होता है। देखिए अब क्या बोल रहा है, the mark price of an article is 50% above cost price. When mark price is increase by 20% and selling price is increased by 20%, the profit become double if original mark price is Rs 300, the original selling price is. देखिए इस क्वेश्चन को वैसे अगर डायरेक्टली करना चाहेंगे तो थोड़ा सा घुमा फिरा के कहूँ तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। इसका सही तरीका यह है कि आप इसे ऑप्शन से उठाइए और क्वेश्चन को करिए। आप देखिए थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाइए, आपको बोल रहा है कि एक वस्तु है, उसका जो लागत मूल्य है यानी कि कॉस्ट प्राइस को क्या किया है, 50% बढ़ाया है और वहाँ पे उसका जो मार्क प्राइस लिखा गया है वो 50% अधिक लिखा गया है। लेकिन यहाँ पे हमें बोला है कि जो एक्चुअल अंकित मूल्य है वो कितना है आपके पास में 300 है। अगर ये बोल रहा है कि इसको 50% बढ़ा के लिखा गया है तो हम क्या करते हैं कि इसका जो है 50% बढ़ा के लिखा गया मतलब क्या है कि 50% का फ्रैक्शन निकाल लेते हैं तो 1/2 यानी कि 2 को 3 लिखा गया होगा, बढ़ा के बढ़ाएगा मतलब प्लस लिखेगा। तो यहाँ पे हम रिलेशन देखते हैं कि एक्चुअल में ये तो 300 है, 100 का रिलेशन आ गया तो उसे 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपके पास कॉस्ट प्राइस हो गया 200 और मार्क प्राइस हो गया 300। ठीक है, अब उसके बाद में क्या बोल रहा है आपको कि ये चीज़ तो हो गई, कॉस्ट प्राइस भी मिल गया हमें, मार्क प्राइस भी मिल गया। अब यहाँ पे आपके पास में प्रॉफिट कितने का हो रहा है आपको, हम ऑप्शन बी उठा लेते हैं। ठीक है, अब बी हमने उठाया तो यहाँ पे आपके पास में ये क्या है, वास्तविक विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस है। अगर सेलिंग प्राइस आपके पास 250 है और कॉस्ट प्राइस क्या है आपके पास 200 है, तो प्रॉफिट आपको कितने का हुआ है, 50 का प्रॉफिट हुआ है। ठीक है, ये आपको दिख रहा है, हम ऑप्शन से कर रहे हैं इस क्वेश्चन को, ध्यान रखिएगा। तो ये 50 का आपको क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। अब हमें क्या हुआ है कि जो नया एसपी है हमारे पास, ये जो एसपी है 250, इसको जो है इंक्रीज किया जाता है कितने से, 20% से, क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया है कि 20% जो है बढ़ा दिया जाता है विक्रय मूल्य को। अगर हम इसका 20% निकालें तो 50 होगा और 50 बढ़ाने के बाद में प्लस 50 करें तो ये 300 हो जाएगा। ठीक है, अभी हमारे पास देखिए ऑप्शन बी वैसे करेक्ट हो गया है, 50 का प्रॉफिट हो गया। अब हमारे पास में नया जो एसपी है वो आ गया 300। अब यहाँ पे आपके पास में जो प्रॉफिट अगर हम निकालें तो ये जो प्रॉफिट है आपके पास में वो 100 हो गया। और क्वेश्चन में एक चीज़ हमसे बोला है कि जब हम क्या करते हैं कि अंकित मूल्य को 20% बढ़ा दिया जाता है और बाद में ये क्या हो जाता है कि जो लाभ है वो दो गुना हो जाता है। तब देखो यहाँ पे पहले 50 का लाभ हो रहा था, अब 100 का लाभ हो रहा है, तो यहाँ पे सेलिंग प्राइस को 20% बढ़ाने के बाद में हो तो रहा है यहाँ पे दुगना लाभ, क्योंकि 50 इंटू दो हंड्रेड होता है ना, तो ये सेटिस्फाई आपका कर गया ऑप्शन नंबर बी और इसको आप टिक करके आगे बढ़ सकते हैं।
इससे आसान तरीका जो है इसका कोई नहीं है। और बाकी आपको बता चुका हूँ कि इस तरह का क्वेश्चन शायद आपसे नहीं पूछा जाएगा आपकी जो एग्जाम है उसके लिए। बाकी अगर अदर, अदर एग्जाम जो भी आप तैयारी कर रहे हैं उसमें ज़रूर पूछा जा सकता है, तो बेफिक्र रहिए, इस क्वेश्चन को तैयार रहिए आप इसे करने के लिए। अब बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आपके पास में है क्वेश्चन नंबर 16 और ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आप समझ सकते हैं कि एग्जाम में आने वाला ही है ऐसा इस तरह का क्वेश्चन, तो चिंता मत कीजिए। लेकिन ये चीज़ जो है मैं बार बार आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसको समझिएगा कि Arvind purchase a wrist watch with 30% discount on the labelled price, ठीक है। He sold it with 40% profit on the price he bought, what was the percentage of loss on the label price, ठीक है। तो लेबल प्राइस आपके पास में है। एक चीज़ आपको ध्यान रखना है क्या है कि मार्क प्राइस जो होता है ना उस पर ही हमेशा डिस्काउंट दिया जाता है। तो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ प्रॉफिट और लॉस कॉस्ट प्राइस पे निकाला जाता है और यहाँ पे जो मार्क प्राइस है उस पर डिस्काउंट निकाला जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए। अब बोल रहा है आपको 30% का डिस्काउंट पे जो है उसे मिला है, तो मार्क प्राइस कुछ और रहा होगा और उसने जो खरीदा है यानी कि उसकी जो सेलिंग प्राइस है अरविंद की वो कुछ अलग होगी। अब देखिए 30% का फ्रैक्शन मतलब थर्टी बाई हंड्रेड आपने निकाला। अब यहाँ पे क्या करना है, थर्टी बाई हंड्रेड आपने किया तो ये आपके पास में हो गया थ्री बाई टेन। अब नीचे वाला जो है आपके पास मार्क प्राइस होगा, स्टार्टिंग में मार्क प्राइस हुआ। अब उसके बाद में उसने क्या हुआ, डिस्काउंट दे रहा है तो ऊपर वाली वैल्यू माइनस और सेलिंग प्राइस उसका जो हो जाएगा 7 हो गया। अब क्या हुआ है कि उसने जितने में खरीदा उसको कॉस्ट प्राइस मानते हुए उसने क्या किया, 40% का प्रॉफिट कमाते हुए उस वस्तु को जो है बेच दिया। यानी कि एस पी टू मान लेता हूँ मैं उसको कि उसने किसी और को बेच दिया 40% का प्रॉफिट, क्योंकि उसने तो खरीदी कितने में थी, 7 रुपये में खरीदी और उसने 40% का प्रॉफिट कमा के उस दूसरे को बेच दिया। अब मार्क प्राइस कुछ भी रहा हो लेकिन उसने खरीदी 7 रुपये में थी, तो ये उसका कॉस्ट प्राइस हुआ। अब देखो 40% का एक और फ्रैक्शन आया है तो 40% का मतलब आपके पास में कितना हो गया, two by five, forty by hundred करेंगे, 20 से काट देंगे तो ये आपके पास हो जाएगा। अब यहाँ पे आपके पास में जो इसका कॉस्ट प्राइस है ये नीचे वाला ये सीपी होगा उस व्यक्ति का, अरविंद का, तो ये सीपी है तो इसको मैं लिखता हूँ 5 और ऊपर उसको प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस, तो यहाँ पे फाइव प्लस टू सेवन हो गया। अब देखो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें अलग अलग है, तो यहाँ पे इनको सेम करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, या तो कुछ, अ, इनके एलसीएम से मल्टीप्लाई कीजिए या इनको आपस में एक दूसरे से मल्टीप्लाई कीजिए। तो यहाँ पे आपके पास में होगी इसको 5 से, इसको 7 से, लेकिन इसको ही 7 से नहीं, इस तरफ कोई संख्या होती तो भी और इस तरफ है संख्या तो भी उसको 7 से मल्टीप्लाई करना है, इसको 5 से मल्टीप्लाई करना है इस पूरी संख्या को। जैसे आप इसे 5 से मल्टीप्लाई करेंगे ये 50 हो जाएगा और ये 49 हो जाएगा, ये 35 हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है कि उसका जो है अंकित मूल्य पर उसे कितने प्रतिशत हानि हुई है। अब देखिए अंकित मूल्य कितना है उसका, 50 रुपये उस घड़ी पे लिखा हुआ है बॉक्स पे कि उसका अंकित मूल्य 50 रुपये, और उसने जो है अब बेचा है तो उसको मिल रहा है कितने में, 49 रुपीज़ उसे मिल रहा है। एक्चुअल में उसे प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि प्रॉफिट हम किस पे निकालते हैं, कॉस्ट प्राइस पे, तो उसका कॉस्ट प्राइस तो कितना था आपके पास में, 7 रुपये था।
हमारे हिसाब से हमने माना ही एक्चुअल नहीं था। तो यहाँ पे हमारे पास ये सारा सारा जो डाटा है रेशियो डाटा है, क्योंकि हमें सिर्फ कितना निकालना है, प्रतिशत निकालना है, तो परसेंटेज निकालने के लिए हमें एग्जैक्ट डाटा की जरूरत नहीं होती। अब देखिए ये आपके पास में क्या बोल रहा है कि 50 की उस पर मार्क प्राइस थी और उसको फाइनली जो है 49 मिल गए। तो ये इसके लिए डिस्काउंट जो है इस पर मिल रहा है, आपको दिख रहा है कि एक का डिस्काउंट मिल रहा है और किस पे मार्क प्राइस, तो 50 इंटू हंड्रेड। ये आपके पास में पता चला कि आपको 2% का जो है उसको डिस्काउंट मिला है। किस व्यक्ति को, जिस दूसरे ने जो घड़ी खरीदी है, लेकिन उसे जो है डिस्काउंट 30% का मिला था और उसको प्रॉफिट हुआ है यहाँ पे, क्योंकि उसने बोला था कि उसने 40% के प्रॉफिट के साथ बेचा है। तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। देखिए टाइम लगाते हुए मैं इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा मकसद इस क्वेश्चन को सोल्व करना नहीं है, आपको समझाना है, ठीक है। अब ये मत समझिएगा कि सर आप 10 क्वेश्चन कराते हैं उसके लिए 30 से 40 मिनट का वीडियो बन जाता है, वो समझाने के लिए बनता है, नहीं तो 10 क्वेश्चन को अब मैं चाहूँ तो 5 मिनट में भी कर सकता हूँ। तो ये मेरे करने के कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको समझ में आना चाहिए, बस मेरे लिए ये चीज़ मैटर करती है। बाकी बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आपके पास में है, a trade allows a trader allow a discount of 10% on the mark, mark price, he still has a profit of 70% of on the cost price, find the profit percentage change if he sell at the mark price. ठीक है, तो यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज आपको पूछा गया है, तो वो जितने में उसे बेच रहा है। हिंदी में आप देखिए, एक व्यापारी जो है अंकित मूल्य 10% छूट देता है, फिर वह लागत मूल्य जो है 17% का लाभ भी कमाता है, तो उसे वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचे तो उस वस्तु का प्रतिशत लाभ क्या होगा। देखो आपको चीज़ यहाँ पे सबसे पहले मार्क प्राइस की बात हुई, तो अंकित मूल्य पे 10% की छूट दी है, तो उसने क्या किया है कि एक वस्तु है उस पर 10% की छूट दी है, यानी कि वन बाई टेन होगा इसका फ्रैक्शन, और स्टार्टिंग में उसने 10 रुपये उसने लिखा, 10% की छूट दी यानी कि ऊपर वाले माइनस होगा, तो उसने क्या किया कि 9 लिख दिया, डिस्काउंट है इसलिए मैं मार्क प्राइस लिख रहा हूँ, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। तो यहाँ पे 10 रुपये उसने लिखा और उसे 9 रुपये में बेच दी, क्योंकि उसने डिस्काउंट के साथ बेचा। उसके बाद क्या बोल रहा है कि वह कॉस्ट प्राइस पे 17% का लाभ कमाता है। अब नई चीज़ जुड़ी है आपके पास कॉस्ट प्राइस, अब 17% है तो 17% के लिए हम अगर काटना चाहें तो नहीं कटेगा, ये 17/100 ही आपके पास रहेगा, तो नीचे वाली आपके पास कॉस्ट प्राइस रहे। तो अब मैं क्या करता हूँ कि कॉस्ट प्राइस को 100 लिखता हूँ और 17 का क्या हो रहा है, उसे प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ पे लिखता हूँ क्योंकि सेलिंग प्राइस है तो सेलिंग प्राइस तो सेम ही रहेगी, तो 117 उसके पास हो गया। अब आपके पास देखिए इन दोनों को आपको सेम करना है क्योंकि ये डिफरेंट है। अब इनको सेम किया तो ये देखिए आपके पास में अगर मैं इसे 13 से मल्टीप्लाई कर दूँ तो 13 नाम 117 होता है, तो इसको भी 13 से मल्टीप्लाई करना है, तो ये आपके पास में हो जाएगा 130। तो अब तीनों चीज़ आपके पास में यहाँ पे क्लियरली दिख रही हैं, कॉस्ट प्राइस है 100 रुपये, मार्क प्राइस है 130 रुपये और सेलिंग प्राइस जो है डिस्काउंट देने के बाद में 10% का वो यहाँ पे 117। आप चाहें तो चेक कर सकते हैं, इसका 10% डिस्काउंट दीजिए इस पर 130 पे, क्योंकि ये मार्क प्राइस है, इस पर 10% डिस्काउंट देंगे तो 13 आएगा आपके पास में, 130 माइनस 13 यानी कि 117, यानी कि क्वेश्चन हमारा एकदम सही बन गया। अब चीज़ क्या पूछा है तो उसको प्रतिशत लाभ कितना होगा जब वो क्या करता है कि उस वस्तु को अंकित मूल्य पे बेचे। अगर वो 100 की वस्तु को अंकित मूल्य कितना है 130 रुपये है, 130 में ही बेचे तो उसको कितना परसेंट का लाभ होगा। डायरेक्टली आपको वैसे दिख रहा है कि कितना है, 30% का लाभ हुआ।
अब देखो इसका डिफरेंस है तीस का, तो तीस बटा हंड्रेड इंटू हंड्रेड करेंगे तो वही तीस परसेंट आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास में समझ में आया कि यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीस परसेंट का उसको लाभ मिलता अगर वो क्या करता, उसको डायरेक्टली मार्केट प्राइस पे ही बेच देता। ठीक है, अगर वो आपसे ये पूछता कि अभी अगर उसको पास में कितना लाभ हो रहा है तो सत्रह परसेंट का, ये क्वेश्चन में दिया गया भी है, देखिए सत्रह परसेंट लाभ कमाता है। देखिए सौ की वस्तु को एक सौ सत्रह में बेच रहा है तो सत्रह परसेंट लाभ दिख रहा है आपको। तो क्वेश्चन में कैसे भी आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, बस एक ही मेथड होता है, लेकिन इसको थोड़ा सा समझने की जरूरत है कि कौन कॉस्ट प्राइस बनता है, मार्केट प्राइस पे क्या निकलता है, ये चीज़ आपको समझने पे और प्रैक्टिस करने पे आ जाएगा। बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। देखिए आपको क्या बोल रहा है, a trade marker his goods twenty percent above cost price but allow his consumers customer a discount of ten percent the cost price of a good goods which is sold for two one six. एक व्यापारी क्या करता है कि वस्तु पर लागत मूल्य जो है बीस परसेंट अधिक लिखता है। लागत मूल्य मतलब मार्क प्राइस, और मार्क प्राइस जो है वो लिखता है कॉस्ट प्राइस से अधिक लिखता है। तो कॉस्ट प्राइस पे कितना है, बीस परसेंट का फ्रैक्शन यानी कि वन बाई फाइव, यानी कि पाँच की जगह वो सिक्स लिखता है, क्योंकि ज़्यादा लिख रहा है तो प्लस होगा ऊपर वाली पाँच उसकी जो है कॉस्ट प्राइस आती है, लेकिन वो डब्बे पे क्या करता है छः रुपये लिख देता है, अपने हिसाब से मान रहा है। उसके बाद में क्या हुआ कि वह ग्राहकों को दस परसेंट की छूट देता है, छूट मतलब डिस्काउंट। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि डिस्काउंट जो है आपको कॉस्ट प्राइस पे नहीं देना है, मार्क प्राइस पे देना है। तो दस परसेंट की डिस्काउंट दे रहा है यानी कि वन बाई टेन, तो दस की वस्तु को वो नौ रुपये में बेच रहा है, डिस्काउंट दे रहा है मतलब माइनस होगा। तो यहाँ पे यह चीज़ समझ में आ गया आपको। अब दो बार मार्क प्राइस के लिए यहाँ पे आपके पास वैल्यू आई है तो हमें इसको सेम करना पड़ेगा। इसको सेम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि इसको हम तीन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये तीस हो जाएगा, इसको पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, six into five thirty, ten into three thirty. देखिए कैसे भी करें बराबर मिनिमम संख्या से आप अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपका कैलकुलेशन ईजी रहेगा। अब देखो इसको भी क्या करना है, पाँच से मल्टीप्लाई करना है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है। आपके पास में कॉस्ट प्राइस जो है आपके पास पच्चीस आ गया, मार्क प्राइस जो है आपके पास में तीस आ गया और सेलिंग प्राइस जो है आपके पास सत्ताईस आ गया। तब बोल रहा है कि उस वस्तु को दो सौ सोलह में बेचा गया, हमारे हिसाब से सत्ताईस में बेचा गया, ये दो सौ सोलह में बेचा गया, तो रिलेशन आपके पास में आ गया आठ का। अब ये आपसे पूछ रहा है तो उस वस्तु का लागत मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो पच्चीस को आठ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपके पास में हो जाएगा दो सौ रुपये। तो ये आपके पास में फाइनली आ गया। अगर आपसे मार्क प्राइस पूछता तो ये दो सौ चालीस आ जाता। अब यहाँ से आपको क्वेश्चन क्या समझ में आया कि एक वस्तु की कॉस्ट प्राइस दो सौ रुपये है, वो क्या करता है कि दो सौ चालीस रुपये उस पर लिखता है और डिस्काउंट देता है और उसके बाद में उसे जो सेलिंग प्राइस मिलती है दो सौ सोलह मिलती है। यहाँ पे ये ध्यान रखना कि हमेशा जो कोई भी व्यक्ति होता है, कोई भी सामान अगर आप खरीदते हैं तो उस पर जो मार्क लिखा हुआ होता है वो मार्क प्राइस होती है, और डिस्काउंट अगर आपको जैसे बोलते हैं ना कि मैं तीस परसेंट लेस करके दे रहा हूँ आपको, तो वो हमेशा मार्क प्राइस पे देता है, वो अपनी जो लागत है उसमें कमी नहीं करेगा। ठीक है, तब भी क्या अभी आपने सुना होगा क्वेश्चन में ऐसा पूछा जाता है कि एक व्यक्ति जो है दस परसेंट की छूट देने के बाद में भी बीस परसेंट का प्रॉफिट कमा लेता है। तो आप सोचते हैं कि छूट भी दे रहा है, प्रॉफिट कैसे कमा रहा है? तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि छूट हमेशा मार्क प्राइस पे दी जाती है। बार बार मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन आपको तभी समझ में आएगा, नहीं तो आप ये क्या करेंगे कि कॉस्ट प्राइस पे अप्लाई करेंगे तो सेलिंग प्राइस के साथ में वो तालमेल नहीं बैठेगा। तो अब देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा इस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये भी आपके लिए कि if the cost price of an article item is five by nine of its mark price and the profit is twenty percent then the percentage of discount is. एक वस्तु है उसकी जो लागत मूल्य है यानी कि mark price, sorry cost price, उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो क्या है, मार्क प्राइस का फाइव बाई नाइन। तो देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि मार्क प्राइस को नाइन मान लेता हूँ, कॉस्ट प्राइस को फाइव मान लेता हूँ। अब आप कहेंगे कैसे मान लिया, ये क्या बोल रहा है कि उस वस्तु का जो लागत मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस जो है वो मार्क प्राइस का फाइव बाई नाइन है। तो मार्क प्राइस यहाँ पे नाइन है मैंने माना, तो इसका अगर मैं फाइव बाई नाइन निकालूँ तो यहाँ पे नाइन से नाइन कट गया और आपके पास ये क्या मिल गया, कॉस्ट प्राइस फाइव मिला कि नहीं मिला। तो इस तरह से मैंने ये चीज़ मानी है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि किसको कैसे मानना है, ये चीज़ भी आपके लिए बड़ी मैटर करती है, तो आप ये समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो ये नाइन हो गया, ये फाइव, क्योंकि ये ऑलरेडी हमें फ्रैक्शन में दिया गया है तो हमें इसको फ्रैक्शन चेंज करने की और आगे नहीं करना है। अब देखो ट्वेंटी परसेंट का लाभ हो रहा है, तो लाभ हमेशा क्या करना है, ध्यान रखना है कि कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस पे होता है, तो ट्वेंटी परसेंट यानी कि वन बाई फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस फाइव हो गया, लाभ हुआ एक का, क्योंकि प्लस वन करेंगे सिक्स। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये दोनों चीज़ें सेम होनी चाहिए, तो ये पहले से ही सेम है तो हमें कुछ करना ही नहीं है। तो यहाँ पे आपके पास में कॉस्ट प्राइस जो है पाँच आया और मार्क प्राइस नौ हुआ, सेलिंग प्राइस छः हो गया। अब बोल रहा है कि छूट का प्रतिशत बताओ। अब देखो छूट हमेशा आपको पता है मार्क प्राइस पे दी जाती है, तो मार्क प्राइस से और सेलिंग प्राइस के बीच में हमेशा छूट निकलेगी। यहाँ पे आपको नहीं करना है, यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस निकालना है, तो कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस यूज करेंगे, ओके। अब देखो नौ से छः के बीच में डिफरेंस है तीन का, तो हमें मतलब क्या पता चला कि तीन रुपए की छूट हमें मिल रही है अगर वो वस्तु हमारे पास में मार्क प्राइस नौ रुपये है तो, और three three by nine into hundred upon mark price करना है, छूट अपॉन यानी कि discount upon mark price into hundred, ये आपके पास में डिस्काउंट परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला है, ठीक है। तो डिस्काउंट हमें तीन रुपये का मिल रहा है और इंटू आपके पास में, या आप डिस्काउंट को ये बोल सकते हैं कि mark price minus selling price, ठीक है, ये आप किसी भी तरीके से याद रख सकते हैं। तो ये आपके पास में थ्री बाई नाइन यानी कि वन बाई थ्री, या आप इसे हंड्रेड बाई थ्री बोल दीजिए क्योंकि तीन से तीन ये कट जाएगा, हंड्रेड बाई थ्री हो गया। हंड्रेड बाई थ्री मतलब thirty three one by three percent, और ये आपके पास में डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि आपको कितना प्रतिशत, तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत का डिस्काउंट मिल रहा है इस केस में। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं आज के लिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन आपके पास बोला है A sell is cycle to B at profit of ten percent, B sell to C at the profit of twenty percent, if C pays R S two sixty four for it, how much did A pay for it. देखिए क्या बोल रहा है कि ए ने एक साइकिल खरीदी और उसे बी को दस परसेंट के लाभ पे बेच दी। दस परसेंट का फ्रैक्शन आपने निकाला वन बाई टेन, उनकी दस की वस्तु को प्रॉफिट हुआ है तो ऊपर ग्यारह, दस की वस्तु को बी को ग्यारह में बेच दिया। बी ने क्या किया कि उसको बीस परसेंट के लाभ पे, यानी कि जितने में बी ने खरीदा उसका बीस परसेंट, यानी कि बीस परसेंट मतलब वन बाई फाइव, पाँच की वस्तु को उसने क्या किया छः में बेच दिया।
अब हमारे पास ये दो चीज़ें आई, यहाँ पे इसको क्या करना पड़ेगा, सेम। इसको सेम करने के लिए आप आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए या किसी छोटी से छोटी संख्या से मल्टीप्लाई कर दीजिए जो हमें इन दोनों को सेम बना दे। अब ऐसी संख्या हमारे पास कुछ मिल नहीं रही है तो इसलिए हम आपस में मल्टीप्लाई कर दें। अब इतना ही नहीं हमारा काम बनता, अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो सभी को करेंगे, इस लाइन में फाइव से करेंगे, इसमें ग्यारह से करेंगे। ये आपके पास में ए आपका पचास हो गया, ये आपके पास फिफ्टी फाइव हो गया और ये आपके पास में सिक्सटी सिक्स हो गया। अब क्वेश्चन हमारे पास बन गया कि ए ने क्या किया, पचास रुपये में खरीदी, बी को पचपन में बेच दी, बी ने पचपन में खरीदी और सी को छियासठ रुपये में बेच दी। क्वेश्चन सिर्फ इतना सा रह गया। अब ये पूछता है कि उसने जो है सी ने दो सौ चौंसठ रुपये में खरीदी है, लेकिन हमारे पास तो सिक्सटी सिक्स आ रहा है। रिलेशन हमने निकाला तो ये चार का रिलेशन बना, sixty six into four two sixty four हो गया। अब आपको क्या करना है कि ये क्या पूछ रहा है कि ए ने कितने में साइकिल खरीदी, हमारे हिसाब से तो ए ने पचास रुपये में खरीदी थी, रिलेशन चार का आया है तो चार से मल्टीप्लाई कर दो, दो सौ। आपके पास आंसर आ गया कि इसने ए ने दो सौ रुपये में ये खरीदी है और सी ने जो है खरीदी थी दो सौ चौंसठ में। आंसर देखिए आपके पास में ए ऑप्शन, तो ये आपके पास में इसका आंसर हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आज के लिए फिलहाल इतना ही है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आए होंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पे 21 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे कल, और आप चिंता मत कीजिए, आपके सारे डाउट यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। कुछ लोगों के सवाल ये हैं कि सर आप एसएससी के लिए पढ़ा रहे हैं हमें ये क्वेश्चन, एसएससी के किसी ने मेरे को क्वेश्चन पूछा था कि सर आप एलडीसी वाला पढ़ा रहे हैं, तो मेरे भाई एक बात बताओ, आपको मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ profit and loss, profit and loss, तो मुझे ये बताओ कि profit and loss अगर आपसे ये बोला जाता है कि मैं आईएएस की तैयारी कर रहा हूँ उसमें पूछा जाता है, तो क्या वहाँ पे profit and loss का मतलब बदल जाएगा? क्या आप एसएससी के लिए पढ़ रहे हैं तो प्रॉफिट का मतलब बदल जाएगा? क्या Airforce के लिए अलग से profit and loss बनाया गया है? तो मुझे ये बताओ, profit and loss कहीं पे भी किसी भी एग्जाम के लिए आप पढ़ो सेम चीज़ होती है। हाँ लेवल थोड़ा डिफरेंट होता है, लेकिन मैं आपको क्वेश्चन ढूंढ ढूंढ के उसी लेवल तक के क्वेश्चन करा रहा हूँ। जहाँ पे आपको दिक्कत आ रही है वहाँ पे बता भी रहा हूँ कि ये आपके लेवल का शायद नहीं है, लेकिन ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं इस टाइप के, क्योंकि मैंने खुद ने एग्जाम आपका देखा है कैसा होता है, आप लोगों ने शेयर किए हैं, रिव्यूज़ मैंने बनाए हैं, तो मुझे सारी चीज़ें पता है, तो उस हिसाब से आपको बना रहा हूँ। तो चिंता मत कीजिए, आपके भले के लिए चीज़ें करूँगा। बाकी यार मैं भी इतना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, लगभग देखिए कितना टाइम भी हो गया है, तो मुझे भी शौक नहीं है कि यार आपको कुछ गलत चीज़ पढ़ाऊँ, ठीक है। I hope आपको जो भी प्रॉब्लम होती है आप ज़रूर कमेंट कीजिए, जैसा आपको लगता है वो चीज़ आप मुझे रियल बताइए, ताकि मैं आपको एग्जैक्ट सोल्यूशन दे पाऊँ कि हाँ आप उस चीज़ पर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो वीडियो को साथ लाइक करना है और शेयर तो करते ही हैं आप लोग लोग करते रहिएगा ऐसे ही आगे भी। और साथ में अगर कोई समस्या हो तो कमेंट जरूर कीजिए, मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप मोटिवेट कीजिए मुझे भी, क्योंकि मुझे भी वक्त लगता है ये चीज़ों को करने में। ओके, उसके साथ में चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन जरूर से दबा लेना, क्योंकि आजकल नोटिफिकेशन का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, यूट्यूब पता नहीं क्यों नहीं भेज रहा है, तो बेल आइकन को फिर से दबा लीजिएगा। Thank you so much, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.